Hey everyone, this is Aishwarya and welcome to Beauty with Codes. तो गाइस जावा सीरीज़ पे बिल्कुल भी मतलब व्यूज़ नहीं आ रहे थे, ठीक है, इसलिए मैंने इसको कर दिया था पॉज। मैं बहुत ऑनेस्टली तुम्हें रीज़न दे दे रही हूँ, पर अभी इस बीच में इतना ज़्यादा डिमांड आने लगे कमेंट सेक्शन से लेके डीएम तक लोग पहुँचने लग गए कि जावा को क्यों नहीं स्टार्ट कर रहे हो, क्यों ना रिज्यूम कर रहे हो। तो इसीलिए मुझे लगा चलो फिर अगर एक बंदे को भी इससे फ़ायदा हो रहा है तो फिर सही है, बनाने का कुछ समझ में आ रहा है। मुझे बिल्कुल लगने लग गया था कि बनाने का मतलब क्या है जब लोग देख नहीं रहे। एनीवे स्टार्ट करते हैं और जानते हैं, सीखते हैं आगे। मेथड Overloading तक तो हम पहले सीख चुके हैं, अगर नहीं सीखे हो तो प्लीज़ जाके देख लेना। इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं मेथड Overriding के बारे में। तो फर्स्ट क्वेश्चन जो डिस्कस होना चाहिए that is what is method overloading, overriding sorry. तो मेथड Overriding जो है वो कुछ नहीं है, एक मेथड दूसरे मेथड को कर रहा है override, that is called method overriding. तुम बोलोगे अरे वाह बड़ी तेज समझ रही है अपने आप को, इतना तो हमें भी पता था, मतलब ये कौन सी बड़ी बात है, सभी को समझ आ रहा है, राइट। तो देखो मैं बताती हूँ इसको बहुत आसान तरीके से, एकदम बोलते हैं ना सभ्य भाषा में हम सीखेंगे कैसे, ठीक है। चलो एक बार मेरे साथ चलो हमारे बचपन के दिनों में, जिस वक्त हमारे पास अपना पर्सनल, अपना खुद का फ़ोन नहीं हुआ करता था, उस वक्त जब तुमसे कोई पूछता था कि तुम्हारे पास कौन सा फ़ोन है, तो तुम क्या बोलते थे? तुम उस फ़ोन का नाम बोलते थे तो जो तुम्हारे पापा के पास था। तुम ये नहीं कहते थे कि मेरे पास फ़ोन नहीं है, तुम बोल देते थे नोकिया 2100 मैं बोला करती थी, क्योंकि उस वक्त मेरे पापा के पास यही फ़ोन था। एंड ट्रस्ट मी इतना तगड़ा फ़ोन था ना कि उठा के अगर मैं फेंकती तो तेरा सर फूट जाता अभी। एनीवे सबके पेरेंट्स के पास उस वक्त वही फ़ोन हुआ करता था, like back in 2004-5। Anyway जब भी वैसा सीन था सबको याद होगा। तो ऐसा कुछ मैं बोला करती थी and I am very much sure सब लोग वैसा ही कुछ बोला करते थे, क्योंकि उस वक्त बहुत कम लोगों के पास, मतलब बहुत कम बच्चों के पास फ़ोन होता था। आजकल तो खैर दुनिया बदल रही है एनीवे, तो ऐसे बहुत कुछ हुआ करता था, राइट। अभी के टाइम में अगर मुझसे कोई पूछे तुम्हारा कौन, तुम्हारे पास कौन सा फ़ोन है, तो मैं अभी अपने जो मेरा पर्सनल फ़ोन है मैं उसके बारे में बोलती हूँ कि मेरे पास ये फ़ोन है, राइट, मेरे पास ये पर्टिकुलर फ़ोन है, मैं बोलती हूँ। अब मैं नहीं बोलती हूँ उस फ़ोन का नाम जो मेरे पापा आज के डेट में यूज़ कर रहे हैं, भाई, because अब मेरे पास मेरा पर्सनल आ गया। तो अब ये हो गया ना कि ये मेरा फ़ोन है, ये मेरे डैड का फ़ोन है, ये वाली फीलिंग अब मेरे पास आ गई। उस वक्त ऐसा नहीं था, उस वक्त मेरे पास नहीं था, तो जो मेरे पापा का है वो मेरा है, that's it. तो लेकिन अभी जब मेरे पास अपना फ़ोन आ गया तो इसने क्या किया, इसने मेरे डैड के फ़ोन को कर दिया ओवरराइड। फ़ोन इज़ फ़ोन, अलग बात है आईफोन वाले फ़ोन नहीं बोलते, वो बोलते हैं मेरे पास तो आईफोन है, कोई नहीं, बड़े लोग बड़ी बात, उसको हटाते। नॉर्मल लोगों की बात करें तो हम फ़ोन ही बोलते हैं, राइट। तुम्हारे पास चाहे ओप्पो का फ़ोन हो, वीवो का फ़ोन हो, या फिर सैमसंग का फ़ोन हो, या किसी भी चीज़ का फ़ोन हो, फ़ोन इज़ फ़ोन, राइट। तो मे बी तुम्हारे, तुम्हारा फ़ोन और तुम्हारे डैड का फ़ोन डिफरेंट ब्रांड्स का हो, पर है फ़ोन, फाइन। अगर आज तक तुम्हारे पास फ़ोन नहीं होता, या आज भी तुम्हारे घर में जो छोटे बच्चे हैं जिनके पास फ़ोन नहीं है, दे यूज़ their mummy का फ़ोन और पापा का फ़ोन, राइट। तो उनके लिए उनके पेरेंट्स का फ़ोन ही उनका अपना फ़ोन है। आज से 4 साल 5 साल के बाद उनके पास जब उनका अपना फ़ोन आ जाएगा, तब वो जो फ्यूचर वाला फ़ोन होगा वो उनका अपना हो जाएगा और ये हो जाएगा पापा का फ़ोन।
राइट तो इस वक्त क्या हुआ कि बच्चे के पास जब अपनी कोई चीज़ पर्सनल वाली आ गई तो उसने क्या किया, उसने पापा के फ़ोन को कर दिया ओवरराइड, पापा की चीज़ों को कर दिया ओवरराइड। अब वो हो गई पापा की चीज़, राइट। जो चीज़ आज भी मेरे पास नहीं है, मैं मम्मी पापा का यूज़ कर लेती हूँ, राइट। लेकिन कल को अगर वो मेरे पास अपने लिए आ गया तो that will be mine, right. तो वो मेरा हो जाएगा और फिर ये हो जाएगा ये पेरेंट्स का है, ये भी मेरा है, फाइन, पर ये मैं उस वक्त यूज़ करूँगी जब मेरे पास अपना ना हो, राइट। हम सब अभी पापा के घर में रह रहे हैं and we are like shamelessly calling it our house और समथिंग, राइट। तो इस तरह से चीज़ें होती है। एनीवे समझ में आ गया, नहीं आया तो देख लेते हैं वीडियो, अच्छे से समझ आ जाएगा। तो चलो वीडियो देखते हैं। एंड प्लीज़ ऐसा नहीं है कि बीच में छोड़ के भागना है, एंड में कुछ इंपॉर्टेंट बातें भी करनी है, तो मिलते हैं वापस।
सो, भाई साहब जो पहला लाइन है that is package let's begin, यही कह रहा है कि लेट्स स्टार्ट, लेट्स बिगिन, जो भी बोल रहा है, राइट। उसके बाद देखो क्या है, फर्स्ट इज क्लास एड्स। थोड़ा सा ऑकवर्ड लग रहा है ना, मुझे भी लग रहा था, मुझे लग रहा था कि इसका नाम मेरे को ऐड डालना चाहिए इंस्टीड ऑफ एड्स, पर फिर सोचा कि ad is to main stream यार, तो थोड़ा सा अलग करते हैं। एनीवे तो हमने क्लास का नाम एड्स रखा है, फाइन। इसमें अंदर क्या क्या चीज़ें हैं देख लेते हैं। तो सबसे पहले हमने दो इंटीजर टाइप के वेरिएबल लिए हैं, देख रहे हो, पहले हमने इंट लिखा हुआ है, राइट। तो दो वेरिएबल लिए हैं A and B, fine. A और बी की वैल्यू क्या है वो बाद में देखेंगे, ठीक है, बाद में हम उसको सेट करते रहेंगे। अब देखो हमने साथ में एक मेथड डाला है सम नाम का, विच इज रिटर्निंग नथिंग. तो जब नथिंग रिटर्न कर रहा है मतलब वॉइड रिटर्न कर रहा है, तो उसका रिटर्न टाइप हो गया void. Public, public is access modifier, तुम्हें पता है, राइट। नहीं पता है तो वीडियो जाके एक बार देख लेना, समझ आ जाएगा। तो ये जो हमारा मेथड है सम नाम का, ये क्या कर रहा है, तो ये ए और बी दोनों उठा रहा है, दोनों की वैल्यूज उठा रहा है, सॉरी सो दोनों की वैल्यूज उठा रहा है और दोनों को ऐड करके जो भी वैल्यू आ रही है उसको कर दे रहा है प्रिंट। लेट से हमारा ए है वन और बी है टू, तो ये थ्री प्रिंट कर देगा, वन और टू को ऐड करेगा और थ्री कर देगा प्रिंट, दैट्स इट. तो इसका बस ये काम है कि जो भी इस, इन दोनों के की जो वैल्यू हो उन दोनों को ऐड करे और बस जो रिजल्ट हो उसको कर दे print, that's it. By the way मैंने मेथड टर्म यूज किया इंस्टेड ऑफ फंक्शंस, थोड़ा सा डिफरेंस है इन दोनों में, पता है क्या? देखो काम दोनों का एक ही है, हर चीज सेम है, ओनली डिफरेंस इज जब हम ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड पढ़ रहे होते हैं, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड कंसेप्ट पढ़ रहे होते हैं, सॉरी, उस वक्त we use term method, otherwise we use function. बाकी function and method are same thing, okay, तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। तो सबको क्लास एड्स समझ आ गया, वेरी गुड। अब आगे बढ़ते हैं। तो second class we have is add subs, यहाँ भी एक एक्स्ट्रा ऐसे है, बस ऐसे ही अच्छा लग रहा था, ओके, तो इसीलिए। एनीवे एड सब्स क्लास के बाद हमने एक्सटेंड, एक्सटेंड्स एड्स डाला है, राइट, फाइन। पर इससे क्या कुछ समझ आ रहा है, मतलब क्या एड्स और एड सब्स का कोई रिलेशन है या बस ऐसे ही? तो नहीं भाई साहब, रिलेशन है। क्या? देखो एड सब्स और एड्स, इन दोनों के बीच में एक्सटेंड्स नाम का एक कीवर्ड है। अब इस कीवर्ड को हम मान लेते हैं बॉर्डर, बॉर्डर के लेफ्ट में है चाइल्ड और बॉर्डर के राइट में जो टर्म है जो जिस क्लास का नाम है sorry that is parent class. तो यहाँ से हमें ये समझ आ रहा है कि एड सब्स जो है वो चाइल्ड क्लास है। अब चाइल्ड है तो उसका पेरेंट तो होगा, ऑब्वियसली हम सबके पेरेंट्स होते हैं। तो इसका पेरेंट क्या है, कौन है, तो इसका पेरेंट है एड्स क्लास, राइट। तो ये चीज़ समझ आ गया कि एड सब्स जो है हमारा वो चाइल्ड क्लास है और उसका पेरेंट है एड्स क्लास, फाइन। अब हम एड सब्स क्लास में घुस के देखते हैं इसमें क्या चीज़ें हैं। तो यहाँ भी हमने एक मेथड लिया है सेम नेम का और मेथड का नाम है सम। जस्ट लाइक यहाँ पे हमारे पेरेंट क्लास में था, एड्स में था, उसी तरह यहाँ भी हमारा एक मेथड है सम नाम का। इसका भी रिटर्न टाइप वॉइड है और पब्लिक तो Access Modifier दोनों का ही है, फाइन। अब ये क्या कर रहा है, तो ये ए और बी का डिफरेंस प्रिंट कर रहा है। मतलब आयरनी देखो, मेथड का नाम है सम और प्रिंट कर रहा है डिफरेंस, फाइन, कोई फर्क नहीं पड़ता इससे, इसीलिए मैंने डाल दिया। तो मेथड का नाम कुछ भी डाल सकते हो, ओके। बट यहाँ पे मेथड का नाम दोनों में सेम होना चाहिए Overriding के लिए, फाइन। तो देखो मेथड का नाम मैंने सम डाला है और यहाँ पे डिफरेंस प्रिंट कर रहा है, कोई नहीं। लेकिन एक चीज पे तुम्हारा ध्यान गया, यहाँ पे ये डिफरेंस प्रिंट किस चीज का कर रहा है, मतलब मतलब भाई साहब ये कि एड सब्स क्लास में हमने कहीं ए और बी का जिक्र ही नहीं करा, तो यहाँ पे ये ए और बी कहाँ से प्रिंट कर रहा है, ए और बी का डिफरेंस सॉरी कहाँ से प्रिंट कर रहा है, नहीं समझ आया, बताती हूँ। देखो कभी-कभी होता है ना कि जैसे मैं तुम्हारा नहीं जानती बट मैं अपना बता रही हूँ, कभी-कभी अगर मुझे मम्मी की कोई साड़ी अच्छी लगती है तो मैं बस उठाती हूँ और पहन लेती हूँ, मतलब बेशर्मों की तरह। सेम काम इस बच्चे ने किया है। यहाँ पे चाइल्ड क्लास कौन है, एड सब्स, इसने भी वही काम किया है। इसको ना अपने पेरेंट का जो दो वेरिएबल इसके पेरेंट के पास थे इंटीजर टाइप के ए और बी, इसको अच्छा लग गया, इसने यूज कर लिया, that's it. मतलब यहाँ पे जो हम डिफरेंस निकाल रहे हैं ए माइनस बी, यहाँ पे ए और बी दोनों ही एड सब्स जो है वो अपने पेरेंट वाला यूज कर दे रहा है। तो ठीक है, समझ में आ गया है। वेरिएबल इसके अपने पास नहीं है, इसने वेरिएबल अपने पेरेंट से, मॉम डैड जो भी हो उससे ले लिया है, फाइन। ये चीज आपको समझ आ गया। यहाँ पे इसने क्या कर लिया कि अपने पेरेंट की प्रॉपर्टी को यूज कर लिया, that's it. Anyway हम आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे आगे बढ़ के वैसा कुछ है नहीं, एक पब्लिक क्लास हमने लिया है मेथड Overriding, क्योंकि हम मेथड Overriding कर रहे हैं, वही पढ़ रहे हैं इसीलिए। एंड एक चीज ध्यान रखना कि जो पब्लिक क्लास का नाम है वही हमारे जावा फाइल का नाम है, ओके। एनीवे आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे मेन क्लास, मेन क्लास सबको ही पता है। फिर यहाँ हम ऑब्जेक्ट क्रिएट कर रहे हैं, तो ओबीजे नाम का हम एक ऑब्जेक्ट बना रहे हैं। अब ये ऑब्जेक्ट कौन से क्लास का है, तो एड्स क्लास का है, इसीलिए एड्स ओबीजे न्यू एड्स। इस तरीके से हमने एक ऑब्जेक्ट बना लिया एड्स क्लास का। अब एड्स के ए की वैल्यू हमने फिक्स कर दी फाइव। पहले तो देखो हमारे पास कोई वैल्यू नहीं थी, हमने simply int A B and then हम अपना काम कर रहे थे, हम इंट ए बी दे रहे थे और दोनों का जो सम है वो बोल रहे थे हमें दो, पर हमने वैल्यू नहीं दिया है। बिना वैल्यू दिए हम कैसे सम या डिफरेंस या कोई भी चीज़ बता सकते हैं, राइट। ए और बी की कोई फिक्स वैल्यू नहीं है, वो वैल्यू हमें फिक्स करनी होती है। तो यहाँ पे हमने क्या किया है, ओबीजे क्लास का, सॉरी ओबीजे जो हमारे एड्स क्लास का ऑब्जेक्ट है उसमें जो भी ए है उसकी वैल्यू हमने फाइव फिक्स करी और बी की वैल्यू हमने सिक्स फिक्स कर दिया, राइट। और हमने कर दिया है लाइक सम फंक्शन को कर दिया हमने कॉल। तो इससे कुछ समझ आया ये कौन से वाले सम को कॉल कर रहा है? यहाँ पे थोड़ी सी confusion हो सकती है because ऐड सब्स में भी सम है और एड्स में भी सम है, राइट। तो तुम देखो ऑब्जेक्ट जो हमारा ओबीजे है वो कौन से क्लास का है, तो ऑब्जेक्ट हमारा फर्स्ट वाले मतलब एड्स क्लास और पेरेंट क्लास का, right. Ads OBJ is equals to new ads. इसे समझ आ रहा है कि ओबीजे जो है वो एड्स क्लास का ऑब्जेक्ट है और ओबीजे यहाँ पे कॉल कर रहा है सम को, राइट। तो ये पेरेंट क्लास का ऑब्जेक्ट अगर सम को कॉल कर रहा होगा, इसका मतलब वो ये वाला सम को कॉल कर रहा है, मतलब ये वाले सम को, अपने वाले सम को कॉल कर रहा है, फाइन। अब अगर हम थोड़ा और नीचे आए तो यहाँ हम एड सब्स का अपना ऑब्जेक्ट बना रहे हैं ओबीजे टू, फाइन। हमने इसका नाम ओबीजे टू रखा है। तो ओबीजे टू जो है वो चाइल्ड क्लास का ऑब्जेक्ट है। चाइल्ड क्लास के लिए हमने ए की वैल्यू सेम रखी है फाइव और बी की वैल्यू हमने कर दिया फोर, क्यों? बस ऐसे ही। और यहाँ पे हम सम बुला रहे हैं, तो यहाँ देखो हम सम को कौन कॉल कर रहा है, तो सम को कॉल यहाँ पे कर रहा है OBJ two, right. OBJ two is calling sum. इसका मतलब ये कौन से वाले सम को बुला रहा है, इसका मतलब ये अपने सम को बुला रहा है। ओबीजे टू किसका, कौन से क्लास का ऑब्जेक्ट है, तो एड सब्स का ऑब्जेक्ट है, तो ये इस वाले सम को बुला रहा होगा, फाइन। ये चीज़ आपको समझ आया? नहीं आया एक बार ही रन करके देखते हैं, उसके बाद बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमें अभी सीखना है, तो चिंता नहीं करना, आराम से देखते हैं। तो जब हमने इसको कर दिया रन तो देखो क्या क्या वैल्यू आई, इलेवन एंड वन, क्योंकि पहले क्या है, पहले हमने एड्स क्लास का जो सम था उसको बुलाया, वैल्यू हमने क्या रखा है फाइव एंड सिक्स, तो वो क्या कर रहा है, वो तो दोनों का सम दे रहा है, तो five plus six is eleven, fine. अब हमने क्या करा, हमने एड सब्स क्लास के ऑब्जेक्ट ओबीजे टू को बोला कि तू अपने सम को बुला। जब इसने अपने सम को बुलाया तो यहाँ पे तो थोड़ी सी प्रॉब्लम ये है कि इसके सम का नाम बस सम है, ये कर रहा है डिफरेंस फाइंड, राइट। तो फाइव और फोर, वाई बिकॉज इसके ए की वैल्यू फाइव है, ओबीजे टू की के ए की वैल्यू फाइव है और ओबीजे टू के बी की वैल्यू फोर है, राइट। तो इसने इन दोनों का डिफरेंस बता दिया वन, दैट्स इट। तो ये हो गया, कोई फर्क नहीं पड़ रहा, ठीक है। अब हम एक बार ही क्या करते हैं ना कि इसको कर दे रहे हैं कमेंट, ओके। और तो कमेंट का मतलब सिंपल है कि इसको कंपाइलर पढ़ेगा ही नहीं, कंपाइलर के लिए ये एग्जिस्ट नहीं कर रहा। तो हमने क्या कर दिया कि पेरेंट क्लास का जो हमारा सम फंक्शन और सम मेथड था, सॉरी, उसको हमने आराम से कर दिया कमेंट, मतलब अब ये एग्जिस्ट नहीं कर रहा। और अगर अब हम रन कर रहे हैं तो देखो क्या हो रहा है, अगर अब हम रन कर रहे हैं तो देखो हमें एरर मिल रहा है। अब ये एरर तुम्हें क्यों मिल रहा है, तो ये एरर हमें देख लो, देखो यहाँ पे लिखा हुआ है कि the method sum is undefined for, for the type ads, ads के लिए अनडिफाइंड बता रहा है, फाइन। एड्स के लिए अनडिफाइंड क्यों बता रहा है, क्योंकि यहाँ पे हमने पहले एड्स के लिए एक ऑब्जेक्ट क्रिएट किया, ओबीजे टाइप का वैल्यू वगैरह फिक्स कर दिया और बोल रहे हैं अपने सम को कॉल करो। लेकिन अब ये अपने सम को कॉल कैसे करेगा, इसका सम तो एग्जिस्ट ही नहीं करता। ओके, मैंने कमेंट किया तो तुम्हें दिख रहा है, लेकिन कंपाइलर के लिए तो ये एग्जिस्ट ही नहीं करता है, राइट। तो ये किस चीज़ को बुलाएगा, कंपाइलर की नज़र में तो ये है ही नहीं, तो ये बुलाएगा किस चीज़ को, तो बेकार में ये उस चीज़ को बुला रहा है जो एग्जिस्ट नहीं कर रहा है, इसीलिए इसने आराम से कर दिया एरर थ्रो, फाइन।
What if हम चाइल्ड क्लास वाले को कर दें कमेंट तो क्या होता है देखते। अब की बार हमने क्या किया, चाइल्ड क्लास के सम को कर दिया है कमेंट और ये वाला अब नहीं दिख रहा है तुम्हारे कंपाइलर को। और इस केस में अगर हम करने जा रहे हैं रन तो देखो क्या होता है। अरे इस केस में तो इसने कुछ एरर थ्रो ही नहीं किया। ठीक है, यहाँ पे 11 क्यों हो रहा है हमें समझ आ रहा है। हमने ओबीजे जो हमारे एड्स क्लास का और पेरेंट क्लास का है वो हमने 5 और 6 डाला और दोनों का सम प्रिंट किया तो हमें पता चल गया कि दोनों का सम जो है वो 11 होता है। फाइन, ये तो सही है, लेकिन इसके लिए तो हमारे पास एड सब्स क्लास के लिए तो हमारे पास सम है ही नहीं, राइट, हमने कमेंट कर रखा है, राइट। तो ओबीजे टू कौन से वाले सम को बुला रहा है? और एक मिनट, यहाँ तो सब्ट्रैक्शन हो रहा था, यहाँ देखो एडिशन हो रहा है। कुछ समझ आया? ये अपने पेरेंट क्लास के सम मेथड को यूज कर ले रहा है। मतलब ये कि जब हमारे पास फ़ोन नहीं होता था तो हम अपनी मम्मी के फ़ोन से अपनी गर्लफ्रेंड से बात किया करते थे, राइट, और उसके बाद मैसेज करते थे इस नंबर पे कॉल मत करना, ये मेरी मॉम का नंबर है। सेम काम, अभी इस बेचारे के पास अपना सम्स मेथड नहीं है तो ये अपने मॉम डैड जो भी हो अपने पेरेंट का यूज़ कर ले रहा है। तो इसीलिए इसने अपनी वैल्यू भले ही फाइव और फोर सेट कर रखी है, राइट, फाइव और फोर ओबीजे टू जो हमारे एड सब्स क्लास का ऑब्जेक्ट है उसने अपनी वैल्यू ए के लिए फाइव रखी है और बी में वैल्यू उसने स्टोर करी है फोर। अब ओबीजे टू जो कि ऑब्जेक्ट है एड सब्स क्लास का, अब अगर अब वो सम बुला रहा है, ऑब्वियसली वो पहले अपनी क्लास में जाके देखेगा तो उसको अपने क्लास में कोई सम दिखा नहीं, तो समझ आ गया ठीक है मेरे पास नहीं है तो क्या हुआ, पापा के पास है मैं ले ले रहा हूँ, मतलब मेरी शर्ट धुली हुई है तो क्या फ़र्क पड़ रहा है, भीगी हुई है तो मैं पापा की शर्ट पहन के निकल जाऊँ घूमने। तो सेम काम, इसने पहले अपनी शर्ट ढूंढी, ऑब्वियसली जब हम बाजार जा रहे होते तो पहले अपनी शर्ट ही ढूंढते, तो इसने पहले अपनी शर्ट ढूंढी, इसकी शर्ट जो है मम्मी ने धो डाली थी, गीली है तो कोई बात नहीं, इसने ये आराम से गया, पापा की शर्ट उठाई, पहना और निकल गया। सेम काम इसने किया इसीलिए। और पापा यहाँ पे क्या कर रहे हैं, पापा समझदार है, वो सम को सम ही समझ रहे हैं, सम को डिफरेंस नहीं समझ रहे, राइट। तो सेम काम, फाइव और फोर इसने से, डाला हुआ था, फाइन, तो फाइव और फोर का इसने ऐड करके यहाँ पे नाइन तुम्हें दे दिया। तो I hope तुम्हें ये समझ आ गया, बाकी आगे देखते हैं।
तो वीडियो देख के बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा कि कैसे कैसे एड सब्स क्लास जो है वो अप, जब उसके पास खुद का सम मेथड नहीं होता है तो वो अपने डैड का सम मेथड यूज़ कर लेता है और लाइक एड्स क्लास का सम मेथड यूज़ कर लेता है। लेकिन जब उसके पास अपना खुद का होता है तो ये तो मेरा है, मैं तो ये यूज़ करूँगा, वो इस वाले एटीट्यूड में रहता है। तो this is what we call method overriding. I guess अब सबका बहुत अच्छे से clear हो गया होगा। नहीं हुआ है कोई बात नहीं, कमेंट सेक्शन में बताओ, फिर इसको और अच्छे से एक्सप्लेन किया जाएगा, मतलब हर एक की ख्वाहिश पूरी करने की कोशिश की जाएगी। तो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay healthy, stay fit, love you all. This is Aishwarya signing off, bye bye.